प्यारे बच्चों, पाठ 20 पूरे हुए सपने के दूसरे भाग में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने आर्चरी यानी तीर अंदाज खेल क्या है उसको समझा था। साथ ही हमने इस वर्ष के खेल में राष्ट्रीय बाल पुरस्कार विजेता तीर अंदाज खिलाड़ी सविता से भी मिले। इस वीडियो में हम पूरे हुए सपने पाठ को पढ़ेंगे और तीर अंदाज दीपिका को जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। कहानी स्टार खिलाड़ी दीपिका की। झारखंड की राजधानी रांची से 15 किलोमीटर की दूरी पर स्थित रातू के चेती गांव के एक गरीब परिवार में दीपिका का जन्म हुआ। दीपिका की मां गीता महतो रोज नर्स का काम करने रांची जाया करती थी और पिता Shiv Narayan Mahato auto rickshaw driver थे। पिता उन्हें पढ़ाना चाहते थे, इसलिए जब दीपिका ने उन्हें तीर अंदाज बनने की जिद की तो वे गुस्सा हो गए। उन्हें लगा कि लड़की का दिमाग फिर गया है, लेकिन उन्हें क्या मालूम था कि ये तीर धनुष ही उनकी बेटी को एक दिन इस देश का स्टार खिलाड़ी बना देगा और इसी खेल के बदौलत घर की आर्थिक स्थिति भी बदल जाएगी। बचपन में दीपिका कुमारी अपने गांव में पेड़ों पर लदे आमों पर निशाना लगाया करती थी। निशाना इतना अचूक होता था कि सभी हैरान रह जाते थे। पेड़ की जिस शाखा के आमों को तोड़ने के लिए कहा जाता था, वह उनके निशाने से सीधे नीचे आ टपकता था। धीरे धीरे लगने लगा कि वह तो तीर अंदाजी के लिए ही बनी है। दीपिका को लगा कि उन्हें तीर अंदाजी करनी ही चाहिए, पर पिता को यह बात पसंद नहीं आई। वे डांटा भी करते थे, पर धुन की पक्की दीपिका ने बांस के तीर धनुष लेकर ही अभ्यास करना शुरू कर दिया। कहना नहीं होगा कि आज वो जिस मुकाम पर हैं, उनमें उनकी पक्की लगन और तीर अंदाजी के प्रति पूरा समर्पण शामिल है। उन्होंने लिंग भेद की दीवार को पार किया है। हमारे देश में उन्हें असल पहचान वर्ष 2010 के कॉमनवेल्थ गेम्स के दौरान मिली, जहां उन्होंने दो स्वर्ण पदक जीते। ये पाठ में आगे बढ़ते हैं। पृष्ठ संख्या 119 में किया खुद को साबित। दीपिका को शुरुआती मदद दी उनकी भतीजी विद्या कुमारी ने, जो खुद टाटा एकेडमी में तीर अंदाजी सीख रही थी। वर्ष 2005 में दीपिका को झारखंड के खरसावां स्थित अर्जुन तीर अंदाजी अकादमी के लिए चुना गया। एक साल बाद ही उनका चयन जमशेदपुर स्थित टाटा तीर अंदाजी अकादमी के लिए हुआ।
यहीं उन्हें तीरंदाजी के आधुनिक उपकरण भी मिले और सही ढंग से ट्रेनिंग शुरू हुई। उन्हें हर महीने जेब खर्च के लिए पाँच सौ रुपये मिलते थे। वह घर से यह सोचकर आई थी कि बिना खुद को साबित किए घर नहीं लौटेगी। उन्हें डर था कि कहीं उनके पिताजी तीर अंदाजी ना छुड़ा दें। पंद्रह साल की उम्र में अमेरिका में उन्होंने वर्ल्ड यूथ चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता और तीन साल बाद वे अपने घर आईं। दीपिका की सफलता का राज है अभ्यास यानी प्रैक्टिस। दीपिका को अनुशासन पसंद है। सुबह जल्दी उठती है, तभी से उसका अभ्यास शुरू हो जाता है। दिन में वह कई घंटे अभ्यास में बिताती है। एकाग्रता को बढ़ाने के लिए, बेहतर करने के लिए योगा अभ्यास और ध्यान भी करती है। रात में भी तीरंदाजी का अभ्यास करती रहती है। जो क्या आप इस चेहरे को पहचानते हैं? ये भी हमारे झारखंड की एक सफल खिलाड़ी हैं। इनका नाम है असुंता लकड़ा और ये एक हॉकी खिलाड़ी है। सिमडेगा ज़िले की असुंता लकड़ा ने वर्ष 2000 में हॉकी खेलना शुरू किया। असुंता ने 2011 में अर्जेंटीना में खेले गए चार देशों की प्रतियोगिता में भारतीय महिला हॉकी टीम की अगुवाई की थी। वर्तमान में, यानी अभी असुंता लकड़ा हॉकी झारखंड एसोसिएशन की उपाध्यक्ष है और हॉकी इंडिया एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मेंबर भी है। शानदार प्रदर्शन करने के बाद असुंता को मलेशिया दौरे पर जाने वाली भारतीय महिला हॉकी टीम की सदस्य भी बनाया गया है। इनसे सिमडेगा, क्योंकि ये सिमडेगा की थी तो वे लोग काफ़ी खुश हैं और गर्व तो हम सभी को है क्योंकि ये झारखंड से हैं।
तो बच्चों, इस वीडियो में हम झारखंड के दो प्रतिभावान खिलाड़ी दीपिका कुमारी और अंसुता लकड़ा से मिले। और हमने सीखा खिलाड़ी की पहचान उसके खेल प्रेम एवं लगन से होती है, ना कि खेल में उसकी स्थिति या उसकी कोई जाति या आर्थिक स्थिति से। तो बच्चों, इस वीडियो में इतना ही। आप एक बार इस पाठ का अध्ययन जरूर करें। धन्यवाद।